जय स्री राम, जय हन्मान, ओम स्री हनुमन ते नमा, हन्मान जी का असिरवाद सदा आप पर बना रहे, हन्मान जी का असिरवाद से आपका भग यूदे हो, जीवन में सुक्सम्रिदी सो भग बरे, आपका कल्यान हो, निश्चे प्रेम परतीते, बिने करें सन्मान, तेही के का सकारत सकल सुभ सिद्ध करे हन्मान हनमान जी आपको भाग्य साली conserv st करो js high महावीर हनमान संकट मोचन किरपानिधान जय हनमानws 11 मार्च बिरस पतिवार का सतन दीन महसी रातरी मंध्यादARS कि तुunya का दीनモंद्धरी 분들은 आज का दिन बड़ी सफलता खुसकबरी भाग्य में धनसंपत्ती का सुख और जीवन में खुसियों को बरहाने वाला धनिष्टा नचत्र सिभ योग में मंगल सनी चंद्रमा का परभाव आपके भाग्य को चमका रहा है। आज चंद्रमा का पंचम भाव में सुर्ज और सुक्र के साथ उदय होना आपके जीवन में कोई बड़ा लाब का संकेत दे रहा है। ऐसे में आज आपके लिए जीवन सुन्दर और सुखद होगा, भाग्य का साथ मिलेगा, आपके जीवन के दुख संकट समाप्थ होंगे और आज आपके जीवन में भाग्य उदय होगा। अचानक लाब आज आपके जीवन में कोई बरी उपलब्धी तरक्की आपको प्राप्थ होगी। क्योंकि आज आपकी कुनली में ग्रहों की स्थिती कुछ इस परकार है। वही चंद्रमा आज आपकी रासी तुला के पंचम भाव में उदय होगा। जहां सुर्ज और सुक्र का गोचर है। राहु और मंगल अस्टम भाव में गोचर कर रहा है। केतु का गोचर आपकी रासी तुला के दूतिय भाव में है। अगर आपकी कुनली को देखें, तो आज आपके जीवन में सुख और धन बढ़ने वाला है, आज कार्ज में सफलता उनती का योग है, ऐसे में भाग्य का साथ मिलेगा, घर में खुसी का महौल होगा, आज आपके जीवन में बड़ा बदलाव आएगा, आपके जीवन में कोई बड़ी सफलता आपको अवस मिलेगी, आज ये घनिष्टा नचत्र सिभ योग में भाग्य सो भाग्य चमक रहा है, ऐसे में सनी बुद्ध का एक साथ गोचर करना दिन की एक अच्छी सुरुवात लेकर आएगा, कोई बड़ी सफलता आपको मिलेगी, कोई पुरसकार मिलेगा, आज आपके मेहनत, रंग लाएंगे और अपने जीवन में आप उन्नती और धन पाएंगे, तुलार आसिवारों के लिए आज सनी, बिरस्पती और बुद्ध का गोचर, आपकी किस्मत को चमकाएगा, क्योंकि सनी के मित्रगह, बुद्ध सुक्रे राहू है, बु मंगल के साथ गोचर कर रहा है, मंगल के मित्रगह, सुर्ज बिरस्पती और चंद्रमा है, जो बिरस्पती सनी के साथ सुख स्थान में गोचर कर रहा है, वही सुर्ज और चंद्रमा एक साथ आपकी रासी तुला के पंचम भाव में बैठा है, चंद्रमा के मित्रगरा सुर्ज और बुद्ध हैं सुर्ज चंद्रमा के साथ पंचम भाव में है वहीं बुद्ध सनी के साथ गोचर कर रहा है राहू और मंगल की स्थिटी आपकी रासी तुला पर सुब है जो आपके जीवन में प्यार की एक नई सुरुवात लाएगा, आपके जीवन में लाब का योग बनाएगा, आप स्वस्त रहेंगे, अपने जीवन में उनक्ति करेंगे, आपके जीवन का संघर्स समाप्त होगा, जो भी करेंगे उसमें बड़ा लाब होगा, लाब के आउसर मिलेंगे आज प्रेम संबंत आपके बहुत जादा खुसनुमा होंगे जीवन में प्यार बढ़ेगा धन बढ़ेगा मान्समान बढ़ेगा आज तुला रासि बारों के लिए धंस फाग्य से परिपुन दिन होगा क्योंकि केतू आपकी रासी तुला के दूतिय भाव में गोचर कर रहा है अगर आपकी रासी तुला के भग्य अस्थान को देखें तो भग्य अस्थान में भग्य का स्वामी बुद्ध का दृष्टी है ऐसे में धन का लाप और भग्य से आप भग्य साली बनेंगे जय प्राजय भय तनाव आज आपके मन से चिंता दूर होगी जीवन की हर बिग्न बाधा खत्म होगी तो तुला रासी वारो विस्तार से रासी फल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का सुम मूरत गरान चत्र की दसा आज का पंचांग आज 11 मार्च विरस्पती वार का द सिवियो आपकी रासी तुला पर मंगल सनी चंद्रमा का प्रभाव केतू की चाया राहूँ छुक्र विरस्पती की द्रिश्टि आपकी कुंडली में विरस्पती बुद्ध और सनी का एक साथ सुख स्थान में गोचर करना और सुर्ज सुक्र के साथ चंद्रमा का उदै होना अस्टम भाव में बैठा राहू और मंगल का आपकी रासी तुला के धन भवन में अपना द्रिष्टी बनाना और धन भाव में केतू का गोचर आपके जीवन में खुसियों से परिपून आज का दिन होगा भग्य साली हो है खुसियों की सौगात लेकर आज चंद्रमा मंगल आपके भग्य को चमका रहा है बुद्ध जो आपके भग्य अस्थान का स्वामी है आपकी रासी तुला के भग्य अस्थान को ही देख रहा है ऐसे में बड़ा लाभकारी योग बन रहा है तुला रासी वार सुबह 7 बचकर 18 मिनट से 11 बचकर 5 मिनट तक का होगा। सुबह 7 बचकर 18 मिनट के बाद मंगल और चंद्रमा का प्रभाव आपकी रासी तुला पर सबसे जादा होगा। मंगल के कारण भग्योदे होगा, लाब मिलेगा, उनती तरक्की होगी, इच्छाओं की पूर्ती होगी। वहीं आज का राहुकाल 2 बचकर 3 बचकर 29 मिनट तक। राहुकाल के दौरान किसी भी सुबकाम का स्री गनेश ना करे। तुला रासी वारो, आज का अमरित काल 11 बचकर 3 मिनट से 12 बचकर 42 मिनट तक। अमरित काल के दौरान सुक्र राहु विरस्पती की दृष्टी होगी। पंचम भाव में बैठा सुक्र जो आपके लाब अस्थान को देख रहा है। वहीं राहु आपके जीवन में अचानक लाब का मार्ग प्रसस्त कर रहा है। विरस्पती आपके जीवन में धन को बढ़ा रहा है। आज बहुत लाबवाला दिन है। ग्रहों की दसा आपके जीवन में सुब संदेश दे रही है। तुलारासिवारों के लिए। आज बिजय मूरत 2 बच कर 30 मिनद से 3 बच कर 17 मिनद तक। बिजय मूरत के समय सनी का परभाव आप पर सबसे जादा होगा। सनी के कारण जीवन में प्रगती उन्नती सुप समचार मिलेंगे, बैभब धन सुक बरहेगा जीवन के कष्ट दूर होंगे, आज आपके प्रयास आपको सफलता देंगे, आज आपकी परिस्थिती अनुकूल होगी, हर काम में लाब होगा, भाग्य का साथ मिलेगा, आज आप मार्च बिरस्पतिवार का दिन त्रियोदसी टीठी को, मंगल सनी चंद्रमा का प्रभाव है, केतु की छाया है, धनिष्टा नचत्र है, सीब योग है, सुक्र राहू, बिरस्पति की द्रिष्टी है, आज आप दिन की सुरवात दच्छिन दिशा की तरफ से ना करें, आप आपके लिए लक्की नमबर नाइन होगा, तो आज मंगल सनी और चंद्रमा आपकी परिसानी को खत्म करेगा, रिष्टों में प्यार बढ़ाएगा, परिवार में खुसियां देखेंगे, परिवार का साथ मिलेगा, आज आपके जीवन में सुक भरेगा, तुलारासिवारो के लिए भागि सव भागि सुंदर है, आज आपके सत्रू आप से दूर भागें गें, भागे पर भरोसा रखें, आपके जीवन में सिक्र उनती के अऊसर प्राप्थ होंगे, कार्ज सिध्री से मन में खुसी होगी, आज आपके लिए दिन उत्सव मनाने वाला होगा, मन में उमंग जीवन में तरंग भग्य का साथ उन्नती तरक्की लाभ का योग आज जोस से भरा आपका जीवन हर काम आज आज आपके अच्छे से पूरे होंगे सोई हुई किस्मत जागेगी अधूरे सपने पूरे होंगे आज 11 मार्च तुलारासिवारो मंगल सनी चंद्रमा का परभाव है आज की दिन आप हनमान जी का दर्सन अवस करें हनमान जी की पूजा करें आज आपके बिरोधी पस्थ होंगे आपके जीवन में लाभ बढ़ेगा आज धन समरिधी सुख मिलेगा आज जीवन से निरासा परिसानी जूर होगी ये समय आपके भाग्य को चमका रहा है आपके जीवन में सुख और सामती दे रहा है आज सनी के कारण आपके प्रयास सफल होंगे आज सनी के कारण आपकी काम्याबी अवस प्राप्त होगी तुलारासिवारों के लिए आज जीवन में 69 तरक्की भरा दिन होगा आज अपने बुद्धी का उपयोग करके भग्य में सुमंगल योग बनाएंगे सांदार सफलता की कहानी अपने हाथों से लिखेंगे आज तुलार आसी वारों के लिए दिन बड़ा सौभग्य और भग्य को चमकाने वाला योग बनाया है जो आपके जीवन की खुसियों को बढ़ाएगा आज नौकरी बैपार में लाब देगा इस्टूडेन के लिए बहुत सुभ दिन है नौकरी की प्राप्ति होगी किसी कॉ में अच्छे परिनाम मिलेंगे आपका आत्म विश्वास बढ़ेगा आज का दिन सुभ सुन्दर सुख देने वाला जीवन को सफलता काम्याबी के रास्ते पर ले जाने वाला आज धन समरिधी प्राप्त होने वाला सकरात्मक दिन है जो आपके भग्य को बढ़लेगा आप तुला रासी वारो एक ग्यारा मार्च विरस्पती वार का दिन फागुन माकृष्टपच की त्रियोदसी तिती धनिष्टा नचत्र सिभ्योग में मंगल सनी चंद्रमा का प्रभाव केतु की छाया सुक्र राहु विरस्पती की द्रिष्टी आपके भाग्य को चमका रहा ह आपकी कुनली के दूतिय भाव में केतु का गोचर हो रहा है वही सनी विरस्पती और बुद्ध आपकी रासी तुला के सुख भवन चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं अपने काम में लापरवाही ना करें आपके जीवन में बरा लाब का सुन्दर योग है जो आपकी क किस्मत को बदलेगा आपके जीवन में धन देगा आज आपके प्रेम संबन मधूर होंगे आज आपके जीवन में खुसी मिलेगी इस्तरी से लाब होगा भाग्य में परिवर्तन होगा हर इस्तिती में आज आप जीत हासिल करेंगे आपके जीवन में सुभ समचार की चाहेगा आपके जीवन में खुसनुमा समय बनाएगा ये समय आपके जीवन में उननती देगा तरक्की देगा सौ भग्य और धन देगा आज हर काम में सफलता कामियाबी और खुसखबरी मिलेगी आपके दामपत्य जीवन में प्यार ब़हेगा शुक बढ़ direction परिवारिक जीवन में खुसियां बरहेगी आज आप कोई नया काम करेंगे जिससे आपके जीवन में धन, समरिधी और सुख बढ़ेगा आपकी स्थिती बेहतर होगी घर सुख सुविधाओं से परिपूर्ण होगा तो तुलार आसी वारो आज 11 मार्च बिरसपती वार का दिन फागुन माकरिश्पच की त्रियोदसीती थी धनिष्टा नचत्र सिव योग में मंगल सनी चंद्रमा का परभाव केतु की छाया सुक्र राहु बिरसपती की दिश्टी आपके भाग्य को चमका रहा है आपके काम अवज सुरू करें आपके जीवन में बड़ा लाब का सुन्दर योग है तो ग्रहों पर अधारित अपने रासी फल के लिए रासी फल को लाइक करें सस्क्राइब करें कॉमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देपता का नाम लिखें तुलार आसी वारो के लिए आज का दिन बड़ी खुस खबरी लेकर आया है भाग्य सौ भाग्य सफलता को बढ़ाने वाला सुन्दर समय सांदार समय जो आपके जीवन को बदल कर रख देगा आज आप हनमान जी का दर्सन करें हनमान जी की पूजा करें बड़ा लाब का योग बन रहा है आज तुलार आसी व होगी समय सुभ है सुन्दर योग है धन का लाब होगा दरक्की मिलेगी उनती मिलेगी तो तुलार आसी वारो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे इसी रासी फलकार्जक्रम में तब तक मुझे आग्या दें आपका दिन सुभ हो जय स्री राम जय हनमान संकट से रच्छा क आपका दें आपका दिन संक्ट का दें का दिन संसर विलेंगे कि देड़े से आपका दिन स्चा की जय हो जो यह जह भाई है लिए ऑ्र यहाँ हो आपका दें के वहादतना है आपका दो